चाट खाना किसको नहीं पसंद है? तो आज हम बनाएँगे सफ़ेद मटर की चाट, जिसे रगड़ा चाट भी कहते हैं। तो बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनाने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूँ। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कर उसे ऑल पे क्लिक कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले नए वीडियो आप सबसे पहले देख सके। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है पूजा और आप देख रहे हैं किचन भंडार यूट्यूब चैनल। रगड़ा चाट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो मैंने इसे उबाल लिया है और छील लिया है। तो पहले इसे हम मैश कर लेंगे। तो हमें इसे एकदम फाइन मैश नहीं करना है, इसे हम रफली मैश करेंगे इस तरह से। तो ये देखिए मैंने इसे मैश कर लिया और आप देख सकते हैं किस टाइप से मैश किया है। तो यहाँ पे मैंने एक कप मटर लिया था जिसे मैंने ओवरनाइट सोप करके रख दिया था और इसे हमने नमक, हल्दी, दो तेज पत्ते, एक दालचीनी के टुकड़े और दो लौंग को डाल के चार सीटी आने तक अच्छे से बॉइल्ड कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि हमारा मटर किस टाइप का है। तो कुछ मटर खड़े हैं और कुछ मटर गल गए हैं, मैश हो गए हैं। तो बस इसी टाइप का हमें चाहिए। कभी-कभी मटर जल्दी बॉइल्ड नहीं होता है तो आप अपने हिसाब से इसे चार से पाँच सीटी लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ और भी चीज़ें ली हैं जिसमें चार मीडियम साइज़ के टमाटर, उसे मैंने रफली चॉप कर लिया है, और दो मीडियम साइज़ के प्याज, इसे भी मैंने फाइन चॉप कर लिया है, दो हरी मिर्च, इसे भी मैंने फाइन चॉप कर लिया है, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और थोड़े से मैंने यहाँ पे इमली लिए हैं जिसे मैंने सोप करके रख लिया है। आप यहाँ पे इमली का पल्प भी ले सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, इसमें हम दो टेबल स्पून ऑयल ले लेंगे और ऑयल के गर्म होते ही चॉप किया हुआ हरी मिर्च और प्याज को डाल के सौटे करेंगे। तो हम थोड़ा सा प्याज बचा के रखेंगे, इसे हम गार्निशिंग में यूज करेंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहीं पे हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे और इसे भी हम मिक्स करते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, या तब तक जब तक कि प्याज थोड़ा सा गोल्डन ना हो जाए। आप देख सकते हैं कि हमारा प्याज अच्छे से भुन गया है। तब इसमें हम टमाटर को डाल देंगे। साथ ही इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी हल्दी। तो इन सबको डाल देते हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच काला नमक और एक छोटा चम्मच नॉर्मल नमक डाल रही हूँ। आप यहाँ पे केवल नॉर्मल नमक भी डाल के बना सकते हैं, लेकिन काला नमक डालने से चाट का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे, जिससे कि टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए चार मिनट बाद मैंने इसे खोल लिया है और आप देख सकते हैं कि टमाटर भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो इसे स्पैचुला से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मैश किया हुआ आलू डाल देंगे।
और इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये चाट खाने में जितना अच्छा लगता है, बनाने में उतना ही आसान है। बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है और इसमें कोई भी मेहनत भी नहीं लगता। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तब इसमें हम बॉइल्ड किया हुआ मटर डाल देते हैं और साथ ही एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच चाट मसाला और साथ ही मैं यहाँ पे एक चम्मच टमाटो केचप डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे आपके चाट का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप डाल के ट्राई कीजिएगा ज़रूर से। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम कवर करके अगेन दो मिनट तक पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट बाद मैंने इसे खोल लिया है और आलू और मटन में मसाला हमारा अच्छे से आ गया है। तो यहाँ पे मैंने पनीर लिया है, तो इसे मैंने छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लिए हैं और साथ ही जो हमने इमली को फूलने के लिए डाला था उसका पल्प निकाल लिया है, तो उसे भी डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, आपको जितना खट्टा चाहिए उस हिसाब से डाल सकते हैं। और एक गिलास पानी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम कवर करके दो से तीन मिनट तक और पकने देंगे। तो तीन मिनट बाद मैंने इसे खोल लिया है और आप देख सकते हैं कि हमारा चाट कितना अच्छा दिख रहा है। तो हमारा रगड़ा चाट बनकर तैयार है। तो चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। घर का गर्मा गर्म चाट खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। इसके ऊपर से थोड़ा सा काला नमक स्प्रिंकल कर देंगे और थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर और चॉप किया हुआ थोड़ा सा प्याज और ऊपर से थोड़ा सा ग्रेट करके पनीर को डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा रगड़ा पनीर चाट बनकर तैयार है। ये जितना देखने में सुंदर दिख रहा है उतना ही ये खाने में भी अच्छा लगता है। इसमें सारे फ्लेवर हैं, खट्टा, मीठा, तीखा, चटपटा। तो एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। साथ ही इस वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।